चैनल में आपका स्वागत है मैं आज आपको एक कुम्ड़े की मीठी सब्जी बताने जारी हूं बनाने की विदी इसमें आपको आपको स्वामगिरी की है चालोereye को ले लिया हमने थोड़ा पका वाला को लें गेन कुम्ड़े को छील के इतने बड़े बड़े पीस है यह देखें इसमें हमने काटके रखें इसमें हमने देशी चना है उसको फुला के रखा इसमें डालने के लिए लाल मेर्च लिया, जीरा मेती ले लिए तेल ले लिए इसम이में मे नीमवब्हक पढ़ता है कर लिए बहुत स्वाजिश्ट बनती है नमक और यह शक्तु सब्जा क्वेन चल्ए अब हमकर चलते हैं सब्जी बनाना इसमें हमने बनातë पतेमारbased kamaμ University पीक है कोगद दिम्टे का है है अब ये हम इसमें डालते हैं ये जीरा में और ये सुखी लाली में चम तोड़के डालते हैं कि अपनी तीख्या कितना कानों की साफ से आप डालें ये हो गया है कि कुम्ड़े को हमने चिल के और धो के काट के चोटी-चोटी पेश में रख लिया है बहुत जल्दी बनती है सब्सक्राइब और भी कुम्ड़े की मैं आपको सब्सक्राइब बनाने के लिए बताऊंगे ल वीडियो में आपको बताने जालें कि सब्सक्राइब हमारे अगे लाल दिये कुम्ड़े को दाव दिया है उसके बाद ये चले हैं सेमे को दो के चूँके कुला के रखता हुआ ये चना भी हम देखते है अब इसके साथ ले चना डालगे चना डालने के साथ आप देखेंगे हमेसे पानी डाल देखेंगे इसके पड़ा गलने के लिए कुम्ड़ा वेच्छे से गल जा रम रख्चना भी पग जाए ये बाद में ये पानी एकदम सूप जाएगा यहन्ने इसमें ये जाब दिया अब इसमें हम डालेंगे आपका नमक सब्जी के अकॉर्डिनली इसमें नमक डाल देंगे इसे सब्जी जद्धी पग भी जाएगी शक्कर बाद में डालेंगे जाएगे यह बाद सब्जीन आप चुकिए अब इसमें हम इसमें शक्कर जाएगी आधा किलो कुड़ाय है इसमें हमने 2 चमा शक्कर डाल दी अब ये देखें पकने के बाद देखें कैसी सब्जी बग जाएगा तो पीस-पीस हालाग हमने ये शक्कर लग जाए इसको तो निखान के गैस बनकर की निम्भू का रज डाले तो क्या हो तो उसका टेस्ट में कड़वा पर न आ जाएगा वर चलती गैस में डालने से खोड मजा नहीं आता उसना खट्टा नहीं आएगा कड़वा टेस्ट फुलिया तो सब्जी में अजय को अजय करें तो सब्जी है अधे चम्मिक तेल में यह सब्जी प्रेशिया ना कोई मसाला ना कुस्त नहीं है अब यह गैस हम बंकिए और यह देखिए आदा निम्बू रखे मैंने इसमें निम्बू ने चोड़ गए निम्बू ने चोड़के अच्छे चलाएंगे तक निम्बू कड़ी में में अच्छ हो जाए यह अगर यह सब्जी आपको सब्सें आती है तो मेरे इस वीडियो के लाइक को तो अब तरहों है सब्सक्राइब ज़रूर करें और कमेंट बॉक्स में जाके इस रेशिपी कैसी लेगी आपको में कमेंट बॉक्स में जाके कमेंट भी दें धन्यवाद